दिल्ली के डीआरएम सुखविंदर सिंह हमारे साथ। सर, क्या पूरा मामला हुआ, कैसे ट्रेन पलटी, विस्तार से थोड़ा सा बता दीजिए।
ये हमारी गुड्स ट्रेन है, इसमें स्टील के कॉयल रोल्स हैं। ये अराउंड साढ़े सवा ग्यारह बीस के आसपास इस कर्व के ऊपर से गुजर रही थी। तब इसमें से कुछ वैगन्स कैप्साइज हो गए हैं, अराउंड नाइन वैगन कैप्साइज हो गए थे और दो ड्रेल हुए थे, तो उसी का रेस्टोरेशन अभी चल रहा है।
कितने डिब्बे थे, कहां से कहां को जा रही थी, कुछ बेसिक बात।
ये चंडीगढ़ जा रही थी, चंडीगढ़ इसमें स्टील लोड था और टोटल इसमें 57 डब्बे थे प्लस एक ब्रेक वैन था।
तो कुछ अभी तक पता लग पाया है क्या वजह हो सकती है?
नहीं, देखिए ये थोड़ा ड्रेलमेंट इज जो होती है कॉम्प्लिकेटेड मैकेनिज्म होता है, अक्रॉस द डिपार्टमेंट सबको अपना अपना मेजरमेंट्स करना पड़ता है, तो वो इन्वेस्टिगेशन टीम अपनी अपनी जारी अपना काम कर रही है और फिर उसके बाद हम लोग ये बता पाएंगे कि फाइनली किसके कारण ये ड्रिलमेंट हुआ है।
किसी को चोट वगैरह भी आई है?
नहीं, अभी तक तो नहीं है, अभी तक तो कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं है।
तो इस तरीके से आप देखिए, ये जो ट्रेन है, ये हम आपको बताएं, ये जखीराबाद फ्लाईओवर के नीचे ये ट्रेन है, जो गुड्स ट्रेन है, मालगाड़ी है, और ये जब यहाँ से गुजर रही थी तो अचानक से बीच का जो हिस्सा है वो ख़ास तौर से डिरेल होना शुरू हुआ। जो वीडियो है उसमें भी ये लग दिखाई दे रहा है कि आगे का जो हिस्सा है वो पहले पलटा नहीं है, बीच का हिस्सा पहले पलटा है और उसके बाद देखते ही देखते पूरी ट्रेन पलट गई है। आ, मोटे तौर पर ऐसा लगता है ट्रेन के अंदर का जो आ, सा, सामान है ये बेहद भारी लोहे की जो स्टील कॉइल है वो दिख रही है। ऐसा हो सकता है, ऐसी संभावना जताई जा रही है कि जो ये जिस तरीके से बंधा था उन वो कोई एक ऐसा हुआ है जो वो टूटा है और टूट करके एक तरफ शिफ्ट हो गया है, जिसकी भार की वजह से ये एक डिब्बा पहले पलटा है और उसके बाद सारे डिब्बे एक के बाद एक पलटना शुरू हो गए। तो इस स्थिति को आप नज़दीक से समझ सकते हैं कि जो ये सिपाही हैं आरपीएफ के, इन्होंने हाथ से जिस बंधन को पकड़ रखा है, यानी ये जो बांधने के लिए तरीका अपनाया गया था, ये स्टील का एक प्लेट है जिससे ये पूरी जो लोहे की स्टील की कॉयल है ये बांधी गई थी इस तरीके से। और जहां पर बांधी गई थी वो बांधने का तरीका भी आप देखिए कि ऐसा है कि वो खुल सकने की उसमें संभावना थी और ऐसा माना जा रहा है कि ये जो बंधन है वहाँ से ये खुला है और जिसकी वजह से ये चलती ट्रेन में ये जो लोड है ये एक तरफ को शिफ्ट हो गया और एक तरफ को शिफ्ट हो जाने की वजह से ये पूरी की पूरी जो डिब्बा है ये डिरेल हुआ और उसके बाद जब एक डिब्बा डिरेल हुआ तो इस दोनों डिब्बों, इस डिब्बे में भरे हुए जो दोनों स्टील है उसका भार एक तरफ को हो गया और फिर देखते ही देखते सारे डिब्बे उसी ओर पलट गए जिस ओर एक डिब्बा पलटा था, क्योंकि लोड सब में था और लोड चूँकि बहुत ज्यादा था तो वो पूरा पूरा लोड जो है एक ओर शिफ्ट हो गया। तो ये नहीं कहा जा सकता है कि ट्रेन ओवरलोड थी, बल्कि ट्रेन की जो कॉयल थी उसका जो जिस तरह से वो बंधा हुआ था वो खुल गया और खुलने के बाद जो लोड है वो चलती ट्रेन में एक ओर को शिफ्ट हो गया, बीच में रहने की जगह एक ओर को शिफ्ट हो गया, जिसकी वजह से ये ट्रेन पलटी है। लेकिन ये मोटे तौर पर मौके की रिपोर्ट है, ये हम आपको अपनी जो आँखों देखी रिपोर्ट है उसके आधार पर एक अनुमान बता रहे हैं। लेकिन रेलवे का कहना है कि अभी ये अलग-अलग डिपार्टमेंट जाँच करेंगे कि पटरी में खामी थी या इस लोड की वजह से हुआ या फिर पहिए में कोई दिक्कत थी। अलग-अलग डिपार्टमेंट अपनी जाँच करेंगे और सब जाँच पूरी होने के बाद जो फाइनल रिपोर्ट होगी उससे ही पता लगेगा कि कारण क्या था। लेकिन मोटे तौर पर ऐसा यहाँ पर ground report से लग रहा है कि लोड जो है वो टूटा है अपने जगह से और लोड की शिफ्टिंग की वजह से ये पूरी ट्रेन गिरी है। तो इस तरीके से अगर ऐसा है तो रेलवे को इस बात पर अब आगे से विशेष ध्यान देना होगा कि जिस तरीके को अपनाया जाता है इतने भारी लोड को बांधने के लिए ट्रेन में ताकि वो इधर-उधर डोल ना सके, वो और खासतौर से इस तरीके के गोलाकार जो पैकेज है, इस तरीके के गोलाकार शेप में जो भार है वो ऑब्वियसली शिफ्ट हो सकता है। तो इसको बांधने के लिए और अधिक मजबूत तरीका अपनाया जाना चाहिए, ज्यादा साइंटिफिक तरीका अपनाया जाना चाहिए जिस तरीके से ये बंधा था। आप लोगों में से किसी ने देखा था ये पलटते हुए? आप बताइए क्या हुआ था?
ट्रेन जब यहाँ से जा रही थी तो कुछ बच्चे थे तो अपने आप ही पलट गई।
बता रहे हैं कोई कर्मचारी भी इसके अंदर दबा हुआ है, लेडीज भी दबी हुई है, बच्चे भी दबे हुए हैं।
ये कौन कह रहा है?
ये जिन्होंने देखा है, जिस बुजुर्ग ने।
अच्छा, तो फिलहाल हम बता दें कि ऐसी कोई बात रेलवे की ओर से नहीं आई है और हम भी काफ़ी पूरी जो ट्रेन है उसको देखते हुए आ रहे हैं। फिलहाल जो ये महिला स्थानीय बयान दे रही हैं इसकी कोई पुष्टि नहीं है और जो डीआरएम है दिल्ली के उनसे भी हमारी बात हुई तो उन्होंने बताया कि फिलहाल किसी को कोई चोट नहीं आई है। लेकिन जिस तरीके का ये हादसा है ये अपने आप में बेहद गंभीर है, क्योंकि अगर किसी एक ऐसी वजह से जो कि बचाई जा सकती थी अगर ये जो रोल आप देख रहे हैं ये ठीक से बंधे नहीं थे और इसकी वजह से इतना बड़ा हादसा होता है, तो ये रेलवे के ऊपर भी एक सवालिया निशान है। रेलवे को इस ओर ध्यान देना होगा। लेकिन रेलवे का कहना है कि फिलहाल ट्रेन के पलटने का जो सही कारण है वो जांच की रिपोर्ट आने के बाद ही पता लगेगा।